हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे गेहूँ के आटे से बहुत ही ज़्यादा सुपर टेस्टी और चटपटा नाश्ता। और इस नाश्ते को बनाना बिल्कुल ही आसान है और ये झटपट से बनके तैयार हो जाता है। और इस नाश्ते को बनाने के लिए फ्रेंड्स, हमें बाहर से कुछ भी लाने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही छोटी और सिंपल सी रेसिपी है। तो चलिए बिना देर की ये रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। अगर ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर करें और मुझे सपोर्ट करें। तो नाश्ता बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगा गेहूँ का आटा। तो ये गेहूँ का आटा जो है मैंने ले लिया है और ये जो है हमारा दोपहर का बचा हुआ आटा है। ये चार पांच रोटी का जो आटा हमारा बच गया था तो ये मैंने ठा के रख दिया था। और अब जो है हम हाथों से ना आटे को थोड़ा सा चिकना कर लेंगे। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से। और अब हम क्या करेंगे, इस आटे के ना छोटे छोटे से पेड़े तोड़कर तैयार कर लेंगे। जैसे हम रोटी बनाने के लिए आटा लेते हैं, बस उससे हमें थोड़ा सा आटा लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, बस इस तरह से। और इतने आटे में जो है हमारे छः पेड़े बनकर तैयार हो गए हैं। और ये हमने बिल्कुल बराबर बराबर कर लिए हैं। और अब हमें क्या करना है, इसमें से एक पेड़ा ले लेना है और अपने दोनों हाथों की सहायता से ना, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं, बस इसकी लोई बना के तैयार कर लेनी है। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से। और सारी लोइयाँ हम बनाकर इसी तरह से तैयार कर लेंगे। सारे आटे की लोइयाँ हमने बनाकर तैयार कर ली हैं। और अब हम इसमें से एक लोई लेंगे और इस पर ना बढ़िया से सूखा आटा लगा देंगे। और अब हम इसे रख देंगे चकले पे और इसे जो है बिल्कुल रोटी की तरह पतला बेल कर तैयार कर लेंगे। और ना ही हमें इसे ज़्यादा मोटा और ना ही ज़्यादा पतला रखना है, बिल्कुल रोटी के जैसा बेल कर तैयार करना है। और ये देखिए फ्रेंड्स, एक रोटी जो है हमने बेल कर तैयार कर ली है। और ये आप देख सकते हैं, ना तो ये ज़्यादा मोटी है ना ही ज़्यादा पतली है। और इसी तरह से हमने दूसरी रोटी भी बेल कर तैयार कर ली है। और बस सभी रोटियों को ना हम इसी तरह से बेलते जाएंगे और प्लेट में रखते जाएंगे। और ये फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, मैंने जो है सारी रोटियां जो है बेल कर तैयार कर ली हैं। और ये एक ही साइज़ की हैं और ना ही ज़्यादा मोटी हैं और ना ही ज़्यादा पतली हैं। और अब हम इनमें से एक रोटी ले लेंगे और इसे रख देंगे चकले पे। और अब जो है हमें इस रोटी का बनाना है रोल, तो उसके लिए मैंने ले ली है कच्ची पेंसिल। बस पेंसिल को रोटी के एक साइड से रख देंगे और इसे जो है अपने हाथों से ना इस तरह से फोल्ड करते जाएंगे। अगर पेंसिल की जगह आपके पास कोई पाइप हो तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा एक रोल बन गया है। अब हम पेंसिल को एक साइड से थोड़ा सा घुमा देंगे और बाहर निकाल लेंगे। और ये देखिए कितना परफेक्ट रोल हमारा बनकर तैयार हो गया है। और बस अब हम इसे रख देंगे प्लेट में और इस तरह से ना हम दूसरा रोल भी बनाकर तैयार करेंगे। और इसी तरह से हम अपने बाकी के रोल भी बनाकर तैयार कर लेंगे। और इन्हें बनाने में बिल्कुल भी परेशानी नहीं होती, बहुत ही आसानी से ये बन जाते हैं। और ये आप देख सकते हैं मैंने सभी रोल बनाकर जो है तैयार कर लिए हैं। और अब हमें इन्हें करना है बॉयल, तो उसके लिए मैंने एक कढ़ाई में पहले ही पानी गर्म करने के लिए रख दिया था। पानी में मैंने थोड़ा सा तेल डाल दिया है जिससे आपस में ना चिपके। और अब हम कढ़ाई में अपने सारे रोल जो है रख देंगे और इसे ढक के पकाएंगे कम से कम तेरह से चौदह मिनट तक लो मीडियम फ्लेम पर।
और तेरह से चौदह मिनट जो है इसे पकते हुए हो गए हैं और अब हम इसे ढक्कन हटा के चेक कर लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, रोल हमारे कितने बढ़िया से पक चुके हैं और ये फूल भी गए हैं। और मैंने इन्हें चौदह से पंद्रह मिनट तक ना बढ़िया से पकाया है और ये अच्छे से पक गए हैं। और अब हम गैस बंद कर देंगे और इन्हें ठंडा कर लेंगे। चार से पाँच मिनट के लिए ना मैंने रोल को अच्छे से ठंडा कर लिया है और अब हम इन्हें रख देंगे दूसरी प्लेट में और एक रोल लेंगे और इसे जो है छोटे छोटे पीस में काट के तैयार करेंगे। हमें इन्हें छोटे छोटे टुकड़ों में ही काट के तैयार करना है। और ये देखिए फ्रेंड्स, इसकी जो है लेयर कितनी बढ़िया से आई है। और इसी तरह से मैं आपको एक और रोल काट के दिखाऊंगी। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये कितनी आसानी से कट रहे हैं और पूरी तरह से पक भी चुके हैं। तो सारे रोल जो है मैं इसी तरह से काट के तैयार कर लूँगी। इन्हें हम आटे वाला पास्ता भी कह सकते हैं। और अब जो है इन्हें और भी ज़्यादा चटपटा और टेस्टी बनाने के लिए हम इन्हें मसालों के साथ फ्राई करेंगे। तो उसके लिए हम लेंगे एक कढ़ाई और कढ़ाई में डाल देंगे दो चम्मच सरसों का तेल। और तेल को जो है यहाँ पर बढ़िया से गर्म कर लेंगे। और अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा जीरा और जीरे को भी बढ़िया से भून लेंगे। और अब इसमें डाल देंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज। और प्याज को लगातार चलाते हुए हमें बढ़िया से भूनना है। प्याज को जो है कुछ सेकंड के लिए भून लिया है और प्याज अच्छे से भून चुकी है। और अब हम इसे ज़्यादा नहीं भूनेंगे। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा लहसुन और अदरक क्रश किया हुआ। और यहाँ पर आप लहसुन और अदरक को पीस कर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने जो है क्रश करके डाला है। और बस इसे भी ना हल्का सा भून लेंगे। सारी चीज़ें भुन जाने के बाद अब हम इसमें एक बारीक कटा हुआ टमाटर डाल देंगे। टमाटर डालकर जो है इसे बढ़िया से मिक्स करेंगे। और बस अब जो है हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक। नमक यहाँ पर थोड़ा ही डालना है क्योंकि हमने आटे में भी नमक डाल रखा है। और अब इसमें जाएगा थोड़ा सा हल्दी कलर के लिए, थोड़ी सी डालेंगे मिर्ची। और अब हम इसमें थोड़ा सा धनिया पाउडर डाल देंगे और मसालों को जो है बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। और जैसे कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि मैंने इसमें कितने कम मसालों का इस्तेमाल किया है। ये मैंने एकदम बेसिक मसाले ही इसमें यूज किए हैं, कोई भी मसाला मैंने एक्स्ट्रा नहीं डाला है। और बस मसालों को मैंने हल्का हल्का सा भून लिया है। और अब मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा पानी, जिससे मसाले हमारे जले नहीं। और पानी डालकर जो है इसे बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। और अब हम मसालों को एक से दो मिनट ना ढककर पका लेंगे, जिससे कि टमाटर हमारा बढ़िया से गल जाए और मसाले भी हमारे बढ़िया से पक जाएं। और ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने जो है इसे एक से दो मिनट बढ़िया से पका लिया है और मसाला हमारा बढ़िया से पक चुका है और टमाटर भी पक गया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे अपने आटे वाला नाश्ता जो हमने तैयार करके रखा था। सारा नाश्ता जो है हम मसालों में ऐड कर देंगे।
और बस फ्रेंड्स, अब जो है हम इसे बढ़िया से लगातार चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। और बस इसी तरह से जो है हमें इन्हें लगातार चलाते हुए बढ़िया से मिक्स कर लेना है। और अब हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच सोया सॉस। इससे जो है नाश्ता हमारा और भी ज़्यादा टेस्टी बनेगा। अगर हो तो डालें, नहीं तो स्किप कर दें। और अब इसमें जाएगा थोड़ा सा टमाटो केचप। और अब हम इसमें एक पैकेट मैगी मसाला डाल देंगे। और इसकी जगह फ्रेंड्स आप पास्ता मसाले का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे भी ये नाश्ता और भी ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगा। और अब हम इसमें कुछ भी ऐड नहीं करेंगे और बस इसे बढ़िया से जो है हम मिक्स कर लेंगे। और अब हमें क्या करना है, इसे अच्छे से मिक्स करके जो है एक से डेढ़ मिनट ना ढक के लो मीडियम फ्लेम पर इसको पका लेंगे। और मैंने जो है इसे एक मिनट तक ढककर पका लिया है। और ये फ्रेंड्स आप देख सकते हैं नाश्ता हमारा मसालों पे कितना बढ़िया से कोट हो चुका है। और अब इसे ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि नाश्ता हमारा पहले से ही उबला हुआ है। और अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और हरा धनिया डालकर ना इसे बढ़िया से मिक्स करना है। और नाश्ता हमारा बढ़िया से पक चुका है और धनिया भी हमने मिक्स कर लिया है। और अब जो है हम गैस बंद कर देंगे और नाश्ते को ना गर्मा गर्म फटाफट से सर्व करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितना मज़ेदार और सुपर टेस्टी नाश्ता हमारा बनकर तैयार हुआ है। इस नाश्ते को आप बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं और बच्चों की हल्की फुल्की भूख में भी इसे बना के दे सकते हैं। जब भी आपके बच्चे पास्ता, चाउमीन या मैगी मांगें तो आप इसे गेहूं के आटे से झटपट से बना के तैयार कर सकते हैं और ये टेस्टी होने के साथ साथ हेल्दी भी है। तो फ्रेंड्स, इस सुपर टेस्टी रेसिपी को एक बार ज़रूर से ट्राई करें। अगर ये मेरी सुपर टेस्टी और हेल्दी रेसिपी आपको थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और एक नई रेसिपी के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय, थैंक you.